अगर आपको लगता है कि वो दिन गए जब कोई Luna moped खरीदने के बारे में सोचता था तो आप गलत हैं। दरअसल लूना बनाने वाली कंपनी काइनेटिक इंजीनियरिंग ने सोमवार को घोषणा की कि वह लूना को जल्द मार्केट में पेश करेगी और इस बार इसे इलेक्ट्रिक moped के रूप में पेश किया जाएगा। कंपनी ने एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा, ठीक 50 साल पहले काइनेटिक इंजीनियरिंग लिमिटेड ने लूना लॉन्च करके ऑटोमोबाइल इतिहास रचा था। उस समय इसकी कीमत दो हजार रुपये थी, जिसने इसे भारत के लिए सबसे अच्छा, सस्ता और आसान राइडिंग बनाई थी। इलेक्ट्रिक लूना को जल्द ही इसकी सहयोगी company Kinetic Green Energy and Power Solutions launch करेगी। कंपनी ने कहा कि केएल ने लूना के चेसिस, स्टैंड, साइड स्टैंड और स्विंग आर्म सहित ई लूना के लिए सभी प्रमुख सबअसेंबली विकसित की है और हर महीने 5000 सेट की क्षमता के साथ एक प्रोडक्शन लाइन तैयार की है। केएल ने अपनी पेंट शॉप और प्रेस और फैब्रिकेशन शॉप्स को अपग्रेड करने के लिए तीन करोड़ रुपए से अधिक का निवेश किया है। काइनेटिक इंजीनियरिंग लिमिटेड के एमडी अजिंक्य फिरोदिया ने कहा कि हमें इसकी सभी प्रमुख असेंबली बनाने और इस विरासत का हिस्सा बनने पर बहुत गर्व है। लूना का प्रतिदिन 2000 यूनिट से अधिक की बिक्री का रिकॉर्ड है। मुझे यकीन है कि यह अपने नए अवतार में बहुत अच्छा करेगी। उन्होंने यह भी कहा कि कंपनी को उम्मीद है कि ईलूना अगले दो से तीन सालों में सालाना 30 करोड़ रुपए की कमाई करेगी। काइनेटिक लूना एक 50 सीसी moped थी जिसे उन्नीस सौ बहत्तर में भारत में काइनेटिक इंजीनियरिंग ने पेश किया था। हालाँकि भारत में इसका उत्पादन और बिक्री जारी है, इसे अब भारतीय सड़कों पर बहुत कम देखने को मिलती है। उन्नीस सौ बहत्तर की मूल लूना पियाजियो सियाओ moped की लाइसेंस प्राप्त प्रति थी। इसके बाद से 2000 के दशक की शुरुआत में उत्पादन के अंत तक काइनेटिक ने इसे अपडेट किया।